Hello everyone, you are welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो कि old English literature से रिलेटेड होंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the Anglo Saxon Chronicle is a record of events from dash to dash centuries. Anglo Saxon Chronicle जो है ये एक इवेंट्स का रिकॉर्ड है और आपको ये बताना है कि ये किस सेंचुरी से किस सेंचुरी तक का रिकॉर्ड है। फर्स्ट ऑप्शन है सिक्स से सेवन सेंचुरी, सेकंड है सेवन से नाइन सेंचुरी, थर्ड है नाइन से इलेवन सेंचुरी और फोर्थ है इलेवन से थर्टीन सेंचुरी। तो इसका सही आंसर होता है नाइन टू इलेवन सेंचुरी। अगला क्वेश्चन हमारा है सेकंड नंबर का, who of the following is a Geatish hero from an early epic. आपको ये बताना है कि ये जो चार ऑप्शन है इसमें से कौन सा एक है जो एक गीटिश हीरो है एक अर्ली एपिक का। फर्स्ट है गिलगमेश, सेकंड है beowulf, थर्ड है यूलिसिस, फोर्थ है एनीज। और इसका सही आंसर है Beowulf. Beowulf basically old English literature का एक लॉन्गेस्ट सर्वाइविंग पोएम है। इस पोएम में टोटल 3182 लाइंस का प्रयोग किया गया है। ये पोएम एलिटरेटिव वर्स में लिखा गया है और इसका जो राइटर है वो एनोनिमस है, इसलिए इसका सही आंसर यही होगा beowulf. अगला क्वेश्चन हमारा है थर्ड नंबर का, which of the following did medieval minstrel do. Minstrel की मीनिंग होती है नट या जो गाने गाते हैं। तो ये कहना चाहते हैं कि मेडिवल के जो मिंस्ट्रल होते थे वो कौन सा कार्य करते थे। फर्स्ट है सिंग बैलेट्स, सेकंड है फाइट इन वॉर, थर्ड है कलेक्ट टैक्सेस, फोर्थ है ऑल ऑफ these. तो इसका सही आंसर है फर्स्ट, वो जो मेडिवल के मिंस्ट्रल होते हुआ करते थे वो लोग बैलेट सॉन्ग गाते थे, इसलिए सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है फोर्थ नंबर का, in which year was the archbishop of Canterbury Thomas Becket assassinated. ये कहना चाहते हैं कि किस साल जो कैंटरबरी होता है उसका पादरी होता है, आर्कबिशप मीन्स पादरी होता है, तो जो कैंटरबरी का आर्कबिशप होता है जिसका नाम होता है थॉमस बेकेट, उसकी मृत्यु किस साल में होती है या किस साल उसको असैसिनेट किया जाता है, उसकी हत्या कर दी जाती है। फर्स्ट है 1089 में, सेकंड है 1135 में, थर्ड है 1159 में, फोर्थ है 1170 में और इसका सही आंसर है 1170 में। 1170 में जो आर्क बिशप होता है कैंटरबरी का जिसका नाम होता है थॉमस बेकेट, उसकी असैसिनेट की जाती है, यानी कि उसकी हत्या कर दी जाती है, उसको जान से मार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है फाइव नंबर का, Cambridge the second oldest university in English speaking world was established in the dash century. ये कहना चाहते हैं कैम्ब्रिज जो कि एक यूनिवर्सिटी है, ये सेकेंड ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है इंग्लिश स्पीकिंग वर्ल्ड में, और आपको ये बताना है कि इस यूनिवर्सिटी को किस साल इस्टेब्लिश किया गया था, किस साल स्थापित किया गया था। फर्स्ट है एलेवेंथ सेंचुरी, सेकंड है ट्वेल्थ सेंचुरी, थर्ड है थर्टींथ सेंचुरी, फोर्थ है फोर्टीन्थ सेंचुरी। और इसका सही आंसर है थर्टींथ सेंचुरी थर्ड, यानी कि थर्टीन सेंचुरी में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी को इस्टेब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्स नंबर का। After the Norman conquest of 1066 Norman French was the dominant language used by. ये कहना चाहते हैं कि जब ब्रिटेन ब्रिटेन पर नॉर्मन अटैक करते हैं और वो कंक्वेस्ट कर लेते हैं नॉर्मन 1066 में। नॉर्मन के अटैक से पहले ब्रिटेन में anglo saxon रह रहे होते हैं, लेकिन 1066 में नॉर्मन अटैक करते हैं और ये anglo saxon को हरा करके वहाँ से भगा देते हैं। उसके बाद में जो नॉर्मन फ्रेंच होती है वो वहाँ की डोमिनेंट लैंग्वेज बन जाती है। और आपको ये बताना है कि जो नॉर्मन फ्रेंच लैंग्वेज होती है वो किन लोगों के द्वारा प्रयोग की जाती है। फर्स्ट है ऑर्डिनरी पीपल, सेकंड है रिलीजियस क्लेरिक्स, थर्ड है द अपर क्लासेस, फोर्थ है फार्मर्स। तो इसका सही आंसर है थर्ड, यानी कि ये जो नॉर्मन फ्रेंच लैंग्वेज होती है ये अपर क्लास लोगों के द्वारा बोली जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा है सेवन नंबर का। In medieval England a dash was understood to be a trained craftsman, one who worked under a master who owned the business. आपको ये बताना है कि जो मिडिवल इंग्लैंड होता है वहाँ पर किसको समझा जाता था कि ये बहुत ही ट्रेंड क्राफ्टमैन है जो कि काम करता था एक मास्टर के अंडर में जिसके एक बिजनेस हुआ करता था। फर्स्ट है पार्डनर, सेकंड है समनर, थर्ड है जर्नी मैन, फोर्थ है मैनसिपल। और इसका सही आंसर सी है जर्नी मैन। अगला क्वेश्चन हमारा है एट नंबर का। The direct French influence on English language during the middle English period was in form of. ये कहना चाहते हैं जो फ्रेंच का जो फ्रेंच लैंग्वेज होती है उसका जो डायरेक्ट इन्फ्लुएंस होता है इंग्लिश लैंग्वेज पर मिडिल इंग्लिश पीरियड के दौरान वो किस फॉर्म में आता है। फर्स्ट है लॉस ऑफ इन्फ्लेक्शन, सेकंड है intake of French words into English, third है both the loss of inflections and intake of French words into English, third है एडिशन ऑफ इन्फ्लेक्शंस। और इसका सही आंसर है B, intake of French words into English. अगला क्वेश्चन हमारा है नाइन नंबर का। After the Norman conquest England became three language nation for at least two centuries, the three languages were. ये कहना चाहते हैं जब 1066 में नॉर्मन अटैक करते हैं ब्रिटेन पर और वहाँ पे उससे पहले anglo saxon रह रहे होते हैं तो वहाँ से वो anglo saxon को भगा देते हैं और नॉर्मन वहाँ पे रहने लगते हैं। जब वहाँ पे नॉर्मन रहने लगते हैं तो वहाँ पे तीन लैंग्वेज यूज़ किया जाता है ब्रिटेन में।
यानी कि जो ब्रिटेन होता है वो थ्री लैंग्वेज नेशन बन जाता है और ये जो थ्री लैंग्वेज नेशन होता है ये अगले दो सेंचुरीज तक के चलता रहता है। आपको ये बताना है कि जो थ्री लैंग्वेजेस होती हैं वो कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं। फर्स्ट है English, French and German, second है English, Latin and German, third है English, French and Latin, fourth है इंग्लिश, फ्रेंच एंड ग्रीक। और इसका सही आंसर है third, English, French and Latin. अगला क्वेश्चन है टेन नंबर का, which British king having defeated Vikings invaders consciously used the English language to create a sense of national identity and retain political control over independent countries. ये कहना चाहते हैं कौन सा एक ब्रिटिश किंग होता है जो वाइकिंग का अटैक होता है, यानी कि जो वाइकिंग अटैक्स करते हैं उनको हरा देता है और इसके बाद में इंग्लिश लैंग्वेज को वो यूज़ करता है to create a sense of national identity. एक नेशनल आइडेंटिटी का सेंस क्रिएट करने के लिए वो इंग्लिश लैंग्वेज को यूज़ करता है। यानी ये कहना चाहते हैं कि वो इंग्लिश लैंग्वेज को बढ़ावा देता है and retain political control over independent countries, और जो इंडिपेंडेंट कंट्रीज होती हैं उन पे पॉलिटिकल कंट्रोल को बाकी रखता है, रिटेन रखता है। फर्स्ट है अल्फ्रेड द ग्रेट है, सेकंड है एडवर्ड द एल्डर है, थर्ड है किंग आर्थर, फोर्थ है एथेलबर्ट ऑफ केंट। और इसका सही आंसर होता है फर्स्ट अल्फ्रेड द ग्रेट है। अगला क्वेश्चन हमारा इलेवन नंबर का है, there is a large number of religious poems in old English poetry. ये कहना चाहते हैं जो ओल्ड इंग्लिश पोएट्री उसमें बहुत सारी पोएम्स हैं। One of the finest is the dream of the rood, जिसमें से एक बहुत ही अच्छी पोएम है जिसका नाम है the dream of the rood. और आपको ये बताना है कि ये जो रूड वर्ड है इसकी मीनिंग क्या होती है। फर्स्ट ऑप्शन आपके पास है द क्रॉस, सेकंड है द क्रिश्चियन, थर्ड है द इनफिडल, फोर्थ है द कार्डिनल. और इसका सही आंसर फर्स्ट है द क्रॉस, इसकी मीनिंग होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेल्व नंबर का, during the reign of Norman kings it was fashionable to speak dash in upper class circles in England. ये कहना चाहते हैं कि नॉर्मन किंग्स के दौरान, यानी कि जब नॉर्मन किंग्स का शासन चल रहा होता है तो उस दरमियान में कौन, उस दौरान में ये एक फैशन बन जाता है कि अपर क्लास के लोग में, अपर क्लास के लोग एक लैंग्वेज, पर्टिकुलर लैंग्वेज यूज़ करते हैं और वो लैंग्वेज यूज़ करना फैशन बन जाता है। आपको बताना है कि कौन सी लैंग्वेज यूज़ करना फैशन बन जाता है। फर्स्ट है नॉर्स, सेकंड है लैटिन, थर्ड है डैनिश, फोर्थ है फ्रेंच। और सही आंसर इसका है फ्रेंच, यानी कि जो अपर क्लास के लोग होते हैं वो नॉर्मन किंग्स के शासन के दौरान फ्रेंच लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टीन नंबर का, Which of the following was not a dialect of old English. ये कहना चाहता है डायलेक्ट बेसिकली क्षेत्रीय भाषा होती है जो किसी पर्टिकुलर रीजन में बोली जाती है, जिसको हम वेसेक्स की भी कहते हैं या वर्नाकुलर भी कहते हैं। तो आपको ये बताना है इसमें से फोर लैंग्वेजेस हैं, कौन सी लैंग्वेज है जो old English literature का डायलेक्ट नहीं है, यानी कि क्षेत्रीय भाषा नहीं है। फर्स्ट है आयरिश, सेकंड है नॉर्थुम्ब्रियन, थर्ड है मर्सियन, फोर्थ है केंटिश और इसका सही आंसर होता है आयरिश। आयरिश उस समय की डायलेक्ट नहीं होती old English literature की। और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, what three Germanic tribes invaded Britons in the fifth century AD bringing with them the roots of modern English. ये कहना चाहते हैं कि जो फिफ्थ सेंचुरी एडी होता है तो फिफ्थ सेंचुरी एडी में कौन सी तीन जर्मेनिक ट्राइब्स होती हैं जो कि ब्रिटोन्स पर हमला करती हैं, ब्रिटोन्स यानी कि ब्रिटेन पर हमला करती हैं और अपने साथ में मॉडर्न इंग्लिश के रूट्स को लाती हैं। तो ये कौन कौन से तीन ट्राइब्स होती हैं? फर्स्ट है the Danes, Saxons and Celts या सेल्ट्स। सेकंड है the Celts, Jutes and Saxons. Third है the Saxons, Danes and Angles और फोर्थ है the Jutes, Angles and Saxons. और इसका सही आंसर होता है D, Jutes, Angles and Saxons. ये तीन ट्राइब होती हैं, अटैक करती हैं फिफ्थ सेंचुरी एडी में। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चंस, हमें उम्मीद है आपको समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.